वार्षिक राशिफल 2023 मिथुन राशि के लिए। स्वास्थ्य, आपकी सेहत बहुत ही अच्छी रहेगी। हालांकि वर्ष की शुरुआत में जनवरी महीने में आपको सेहत का ध्यान रखना चाहिए, किंतु बाकी समय स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। स्त्रियों को मूड स्विंग संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। शनि की ढैया अर्थात ढाई वर्ष की अवधि बीतने के कारण बड़ी स्वास्थ्य समस्याओं का निवारण होगा। यदि आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं तो आपको दवाइयों के कोर्स में लापरवाही नहीं करनी चाहिए। जून महीने में वक्री शनि के प्रभाव से कमर दर्द की शिकायत होगी। वर्ष के अंत में नवंबर महीने के आसपास विद्युतीय उपकरणों के प्रयोग में सावधानी रखें। नींद पर्याप्त मात्रा में लें, इससे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आर्थिक स्थिति, वर्ष 2023 आपकी वित्तीय स्थिति के लिए अनुकूल रहेगा। राहु अधिकतर समय आपकी राशि से एकादश भाव में रहेगा, जो आपकी आय के स्रोतों में बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी होगा। यद्यपि वर्ष की शुरुआत थोड़ी धीमी रहेगी, लेकिन अप्रैल के बाद आपको उत्तम धन लाभ होगा। जॉब में आपका वेतन बढ़ने के प्रबल योग हैं। आपको शनि, गुरु और राहु का भरपूर सहयोग मिलेगा। अचल संपत्ति में वृद्धि होने की आशंका है। घरेलू व्यवसाय में आपको बड़ी सफलता मिल सकती है। लंबी अवधि की योजनाओं में निवेश कर सकते हैं। यह वर्ष बचत के लिए भी काफी शुभ रहेगा। कौटुंबिक एवं सामाजिक, इस वर्ष बड़े भाई बहन के जीवन में कुछ नकारात्मक परिवर्तन हो सकते हैं। आप परिजनों तथा अन्य लोगों की काफी मदद करेंगे, जिसके कारण आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। आपको परिवार में काफी ख्याति मिलेगी। माता-पिता का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। जुलाई से सितंबर के बीच संतान को लेकर कुछ समस्या देखने को मिल सकती है। बच्चों पर ज्यादा क्रोध न करें। पिता की बातों की अवज्ञा करने से आपको बचना चाहिए। प्रणय जीवन, वर्ष 2023 वैवाहिक सुख को उत्तम करने में मदद करेगा। आप जीवन साथी को पर्याप्त समय देंगे, जिसके कारण आपके रिश्तों में सुधार होगा। नव दंपति फैमिली प्लानिंग को लेकर उत्सुक रहेंगे।
गर्भधारण की समस्याओं का निवारण होगा। प्रेमी जन आपकी इच्छाओं को पूरा करने में मदद करेगा। जुलाई से अक्टूबर के बीच कुछ समस्या अवश्य होंगी जिसका आप निराकरण भी अवश्य कर लेंगे। फरवरी महीने में जीवन साथी का स्वास्थ्य कुछ गड़बड़ हो सकता है। शिक्षा और करियर। करियर को लेकर यह वर्ष उत्तम रहेगा। तकनीक शिक्षा ले रहे विद्यार्थियों को बेहतरीन जॉब के अवसर मिल सकते हैं। उच्च शिक्षण संस्थानों की प्रवेश परीक्षा में अपेक्षा से बेहतर परिणाम मिलने के योग बन रहे हैं। किंतु जून के बाद वक्री शनि के कारण परिणाम मिलने में देरी हो सकती है। विद्यार्थियों को पढ़ाई पर विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि यह वर्ष शिक्षा को लेकर काफी शुभ रहेगा। जनवरी से लेकर अक्टूबर तक का पूरा वर्ष करियर के लिए बहुत अच्छा है। अक्टूबर में जब राहु meen राशि की तरफ गमन करेगा, तब अवश्य कार्यक्षेत्र में षड्यंत्रों का सामना करना पड़ेगा। समाधान। प्रत्येक मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी के मंदिर में घी का दीपक लगाएं और राम भजन व कीर्तन करें।